शहीदों के मज़ारों पर लगेंगे हर बरस मेले, वतन पे मरने वालों का यही बाकी निशान होगा। संपूर्ण भारत के नोटरी के आवेदक जिन्होंने नोटरी के लिए आवेदन किया था, जिनका सारा प्रोसेस पूरा हो चुका है, सिर्फ व्यवसाय प्रमाण पत्र निर्गत होना बाकी है, उनके लिए अब आगे का चैलेंज क्या होने जा रहा है, मैं चाहता हूं इस पर विस्तृत चर्चा करूं। नोटरी के आवेदक के लिए जो मुख्य जो दो पॉइंट मैंने चिन्हित किया है वो इस प्रकार है कि अब नोटरी आवेदकों को आगे करना क्या है। मैं समझता हूं उनको जो एक पॉलिसी अख्तियार करना है, उस पॉलिसी का नाम है बैट एंड वॉच। उनको देखना भी है और इंतज़ार भी करना है कि आने वाले दिनों में क्या होने जा रहा है, और उनको दूसरा पॉलिसी अख्तियार करना है, उसका नाम है एक्शन। कार्य जो रुका हुआ है उस कार्य को कैसे तेजी कराना है, कैसे उस कार्य को रफ्तार पकड़ाना है, यही अभी नोटरी आवेदकों को दो कार्य दो पॉलिसी के अनुसार चलना है। तो जैसा कि आपको या सबों को पता है कि मैंने एक ग्रुप बनाया NOTARY ADVOCATES एसोसिएशन के नाम से, और संपूर्ण भारत के नोटरी आवेदकों को मैंने अनुरोध किया, निवेदन किया कि कृपया आप एक सूत्र में बंध जाएं, और बहुत से राज्यों से नोटरी आवेदक जुड़े भी, और परिणाम ये है कि उसका जो अभी इम्पैक्ट असर दिख रहा है वो बहुत पॉजिटिव दिख रहा है। ग्रुप बनाने के क्या-क्या फ़ायदे हुए, सबसे पहले मैं इस पर चर्चा कर लूं। एक तो क्या है कि किसी अन्य राज्य में जब व्यवसाय प्रमाण पत्र जब निर्गत होता है तो ग्रुप के माध्यम से उनको पता चल जाता है कि चलो किसी भी राज्य में तो मिल रहा है। दूसरा उनको फ़ायदा क्या है कि अभी वर्तमान स्टेटस उनको चेक करने में सहूलियत हो रही है। जो ग्रुप में एक्सपर्ट हैं उनको वो कॉल करते हैं या ग्रुप में मैसेज करते हैं तो वो सारा सिस्टम उनको ग्रुप के माध्यम से या कॉल के माध्यम से वो बता देते हैं। इस प्रकार से ग्रुप बनने से कई प्रकार के फायदे हुए और, और भी फायदे आने वाले दिनों में देखने को मिलेंगे। तो NOTARY ADVOCATES एसोसिएशन के लिए मैंने जो नंबर जो रिलीज किया था six two double zero double six two seven seven three, इस पर मैसेज आ रहे हैं और ग्रुप में धीरे-धीरे भारत के सभी राज्यों से नोटरी के आवेदक अधिवक्ता धीरे धीरे जुड़ रहे हैं। ये बहुत अच्छा कदम है। अभी जो बैट एंड वॉच की स्थिति है वो क्या है? बैट एंड वॉच की स्थिति ये है कि अभी संपूर्ण भारत में तीन स्टेट्स हैं जहाँ पे नोटरी व्यवसाय प्रमाण पत्र इशू करने का कार्य चल रहा है। एक में राजस्थान है, दूसरा में गुजरात है और तीसरा में उत्तराखंड है। ये तीन राज्यों में ये व्यवसाय प्रमाण पत्र निर्गत निर्गत करने का प्रक्रिया जारी है। मैं समझता हूँ अगर तीनों राज्य का पूरा कंप्लीट हो जाता है तो फिर अन्य तीन राज्य, चार राज्य, पांच राज्यों का फिर होना जारी होगा। और ये तीन अभी चूँकि क्या है कि सबों को एक प्रकार से जो एक हवा खड़ा किया गया, एक माहौल बनाया गया कि सबको डॉक्यूमेंट फिर से भेजना है, फिर से भेजना है। अभी <clears throat> सिर्फ राजस्थान, गुजरात, उत्तराखंड तीन स्टेट्स के जो आवेदक हैं उन्हीं का <clears throat> portal पे डॉक्यूमेंट अभी सबमिट करने का कार्य संभव है। और भारत के ये तीन स्टेट को छोड़कर, राजस्थान, गुजरात, उत्तराखंड को छोड़कर अन्य राज्य के जो भी आवेदक हैं उनको बैट एंड वॉच करना है, सिर्फ उनको इंतज़ार करना है, देखते रहना है। और मैं समझता हूँ ये तीन स्टेट्स जो ही पूरा होगा, अन्य स्टेट तीन या चार या पांच स्टेट जो भी संभव होगा, स्वतः पोर्टल पर उनका डॉक्यूमेंट लोड होना शुरू हो जाएगा। तो अभी बैट एंड वॉच की स्थिति है। और जो नेक्स्ट चैलेंज है, कार्य में कैसे प्रगति लाया जाए, तो ये हमारे या आपके लिए ये एक चैलेंज की बात है। एक इंग्लिश में एक कहावत है, कॉरपोरेट जगत में एक कहावत होता है कि बॉस is always right. लेकिन हम, हमने, आपने जो माना है कि बॉस is always right, मैंने आपसे अनुरोध किया था कि आप किसी भी स्टेट्स के हों, कम से कम या तो ग्रुप के माध्यम से या व्यक्तिगत इंडिविजुअल, आप जो संबंधित अधिकारी हैं, जैसे लॉ ऑफिसर हैं सेंटर के, या माननीय प्रधानमंत्री महोदय हैं, माननीय राष्ट्रपति महोदय हैं, या जो भी संबंधित अधिकारी हैं, या जो भी संबंधित ऐसा विभाग है जहां से आपको लगता है कि कुछ ना कुछ एक्शन का रिएक्शन हो सकता है, आपका कार्य जल्दी हो सकता है, आप ज़रूर करें। और अभी तक दो स्टेट्स का मैंने, मैं देख रहा हूँ कि ग्रुप बन चुका है। एक नंबर में महाराष्ट्र जा रहा है, महाराष्ट्र में ग्रुप बन चुका है, और दूसरा ग्रुप मैं जबलपुर का देख रहा हूँ, एमपी का देख रहा हूँ। इसी प्रकार के भारत के अन्य राज्य के, राज्यों के जो आवेदक हैं उनसे निवेदन है कि आप कृपया अपने प्रदेशों का अलग-अलग ग्रुप बना लें और या तो आप आवेदन अपना लॉ मिनिस्टर के पास या माननीय प्रधानमंत्री के पास या डाक द्वारा या ईमेल द्वारा आप भेजें। चूँकि जब तक आप एक्शन नहीं लेंगे कार्य में प्रगति नहीं होगा। आप उस मकाम को हासिल कर रहे हैं जिस मकाम से होकर महात्मा गांधी गुजरे थे, पंडित जवाहरलाल गुजरे थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद गुजरे थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल गुजरे थे। ऐसा कहें कि भारत को आज़ाद कराने वाले मैं जिनका नाम लिया हूँ उन्हीं को श्रेय जाता है। चूँकि उस समय कहने के लिए तो भारत में बहुत से विद्वान थे, लेकिन महात्मा गांधी, सरदार वल्लभ भाई पटेल, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, पंडित जवाहरलाल नेहरू, ये सब जो भी थे उस समय के अधिवक्ता थे। और विडंबना अभी ये है कि सबों का क्या होता है कि कोई ना कोई ऑर्गेनाइजेशन होता है, आवाज़ उठाने वाला ऑर्गेनाइजेशन होता है। मैं समझता हूँ कि चालीस हज़ार लगभग नोटरी आवेदक हैं संपूर्ण भारत से। इनका मैं समझता हूँ कोई संगठन नहीं है। इसका कारण क्या है? या तो आप समझने के लिए तैयार नहीं हैं, या नहीं तो आप समझाने के लिए तैयार नहीं हैं, या नहीं तो आप जिस हालात में हैं उस हालात में आप अपने आप को संतुष्ट महसूस कर रहे हैं। तो आपको क्या होगा कि आपने जो सिस्टम अपने माइंड में सेट कर लिया है, प्रोग्राम, उसको चेंज करना होगा। आपको खुद आगे बढ़ना होगा, आपको आकर नेतृत्व करना होगा। नहीं तो कहा जाता है कि खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली जो न की खुद कोशिश बदलने की ज़माने में। आपको कोशिश करना होगा। संपूर्ण भारत के नोटरी आवेदक, सबसे पहली बात यह है कि सब हम हम में या आप में जो सबसे बड़ा डिफ़ॉल्ट पाया जाता है, डिसिप्लिन की कमी, सहयोग की कमी और दूरदर्शिता की कमी। यानी हमारा आपका जो विजन है, विजन सही होना चाहिए, और जब विजन सही होगा तो निश्चित ही कार्य अच्छा होगा। चूँकि नोटरी का पोस्ट ऐसा पोस्ट है कि ये वकील साहब को समझिए तो एक लाइसेंस नहीं मिलता है, बल्कि कई पीढ़ी दर पीढ़ी उनके जो आने वाले जनरेशन है जो वकालत में जुड़े रहेंगे, उसका समझिए तो एक लाइसेंस मिलता है। मैं मुंबई में देख रहा हूँ, मैं दिल्ली में देख रहा हूँ, मैं जो भी महानगर है वहाँ देख रहा हूँ कि नोटरी से जुड़े आवेदक उनको फुर्सत नहीं है और वो उस इलाके के बहुत सम्मानित व्यक्ति समझे जा रहे हैं, पैसे वाले समझे जा रहे हैं। तो मेरा आपसे ये अनुरोध है कि अगर आप भी नोटरी का लाइसेंस अगर आप प्राप्त कर लेते हैं, व्यवसाय प्रमाण पत्र, तो आपके कई पीढ़ी दर पीढ़ी क्या होंगे, सुखमय होंगे, नहीं तो इसका जिम्मेवार आप होंगे। अभी ऐसा है कि भारत के सभी राज्यों से नोटरी आवेदक जो आवेदन किए हैं, आप जो 2019 में जो आवेदन किए थे, अगर दोनों में तुलना करें तो मैं आपको दावे के साथ कह रहा हूं कि अगर आप सजग नहीं रहेंगे, आप जगे हुए नहीं रहेंगे, अगर आप ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े नहीं रहेंगे, तो 60% उसमें आपका भी नाम हो सकता है। 60% से ज़्यादा नोटरी आवेदक छांट दिए जाएंगे, उनको किसी न किसी रूप में छांट दिया जाएगा। फिर सवाल कहाँ आएगा, पैसे पर आएगा। और वहाँ सरकार है, सरकार से लड़ना इतना आसान नहीं होता है, क्योंकि सरकार के पास सिस्टम होता है और हमारे आपके पास कोई सिस्टम नहीं होता है। तो नोटरी आवेदकों से कहना ये है कि आप दो सिस्टम पर, आपको दो फार्मूला पर काम करना है। एक तो आपको बैटन बाज करते रहना है। जब अभी तीन राज्य का ही पोर्टल पे डॉक्यूमेंट लोड हो रहा है, हो सकता है आज कल परसों या कभी भी अन्य राज्य का भी लोड होना शुरू हो जाए। तो आपको इसके लिए क्या होगा, सजग रहना होगा, ग्रुप से जुड़कर रहना होगा। जो ही आपको पता चला कि अन्य राज्यों का भी पोर्टल खुल गया है, तो आप ऑटोमेटिक क्या है कि पोर्टल पर डॉक्यूमेंट आप लोड करना शुरू कर देंगे। तो <clears throat> अगर आप सजग नहीं रहेंगे तो किसी न किसी कारण से आप छंट जाएंगे या छांट दिए जाएंगे। तो ये स्थिति है। और ग्रुप में मैं देख रहा हूँ बिना मतलब का मैसेज आता है, जिससे क्या होता है कि कार्य करने वालों में डिस्ट्रैक्शन पैदा होता है, उनका जो फोकस होता है फोकस पे असर पड़ता है। मैं कह रहा हूँ कि सभी राज्यों से संबंधित लॉ ऑफिसर हैं या संबंधित जो भी अथॉरिटी है दिल्ली में, आप वहाँ पे कंप्लेन दर्ज कराएं, ऑनलाइन कंप्लेन दर्ज कराएं, बाय रजिस्टर कराएं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आप कराएं तो ही आपका कार्य प्रगति पर होगा। नहीं तो आप, चूँकि एक शायर ने कहा था कि न संभलोगे तो मिट जाओगे ए हिंदुस्तान वालों, तुम्हारी दास्तां भी तक न होगी दास्तानों में। आप कब तक भागेंगे?
कार्य से कहाँ तक भागेंगे, जिम्मेवारी से कहाँ तक भाग भागेंगे। आपको चूँकि फैमिली का जिम्मेवारी, समाज का जिम्मेवारी, आपका खुद का जिम्मेवारी आपको छोड़ेगा नहीं। तो ये तो बातें हो गई। और भी बात ये है कि नोटरी के, नोटरी में जो अभी जुड़ने का जो मैं रेशियो मिला रहा हूँ, महिलाओं का बहुत कम है। महिलाओं का मैं चाहता हूँ कि उनका भी प्रतिनिधित्व हो सभी राज्यों से। तो इसके बाद जो अगला जो मेरा कदम है, सबसे पहले सभी स्टेट्स में कोशिश करें कि ग्रुप बना लें और अगला जो कार्यक्रम होगा वो दिल्ली में बजाबता रहकर वहाँ के लॉ मिनिस्टर से मिलना, माननीय प्रधानमंत्री महोदय से मिलना, माननीय राष्ट्रपति महोदय से मिलना या जो भी संबंधित अधिकारी हैं उनसे मिलना और इस कार्य को कराना। तो कहा जाता है कि अकेले चना भार नहीं फोड़ता है, इसमें सबों के सहभागिता का ज़रूरी है। तो यही बातें हैं। और मैं कह रहा हूं कि 2019 का आप लिस्ट देख लीजिए, 60 परसेंट आवेदक छट गए थे। इस बार आप भी छट सकते हैं अगर आप सजग नहीं रहेंगे, आप NOTARY ADVOCATES एसोसिएशन या किसी अन्य ग्रुप से नहीं जुड़े रहेंगे, आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपका क्या हुआ। चूँकि हम जिस समस्या से गुजर रहे हैं उसको कहते हैं अफसरशाही। अफसरशाही के वजह से कदम कदम पे लड़ना होगा और कदम कदम पे हमको आपको लड़ना होगा, तभी सफलता हमको आपको मिलेगी। इस ग्रुप में शुरू में बहुत से नोटरी आवेदक जुड़े, वो कह रहे थे कि अब चूँकि छेड़छाड़ नहीं करिए, जैसे है वैसे चलने दीजिए, उनके कहने का यही अर्थ था। अब मैं उन्हीं से पूछता हूँ, अगर वो इस ग्रुप से नहीं जुड़ते तो उनके स्टेटस के क्या स्थिति है, आपको उनको पता चल पाता? कभी नहीं चल पाता, सबसे पहले वो ही छट जाते। तो यही मेरा कहना है कि अभी राजस्थान, गुजरात और उत्तराखंड का नोटरी पोर्टल पर जो भी है डॉक्यूमेंट, जैसे आपने आवेदन के समय में आपने लिखा था उसी प्रकार से लोड हो रहा है। या तो आप खुद लोड कर लीजिए, नहीं तो किसी एक्सपर्ट से आप लोड करा लीजिए, क्योंकि उसमें आपका एक फ़ोटो मांग मांगा जा रहा है। आपका जो आपका कंसर्न बार जो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जारी किया था कि ये नोटरी बनते हैं तो मुझे कोई आपत्ति नहीं है, उस डॉक्यूमेंट को लोड करना है। मैट्रिक का जो सर्टिफिकेट है उसको करना है। उसके अलावा आपका जो लॉ कॉलेज जो आपका डिग्री प्रोवाइड किया है मूल प्रमाण पत्र, उसको लोड करना है। आपका जो सनद है उसको लोड करना है। आपको कब सनद आपको इशू हुआ था उसको लोड करना है। इसी प्रकार से ये सारा प्रक्रिया आपको पूरा करना है, कोई बड़ी बात नहीं है। सिर्फ आपको दो कार्य करना है, बैट एंड बाज की स्थिति में रहना है। मैं समझ रहा हूं कि ग्रुप में बहुत से सदस्य हैं, वो कमेंट करते हैं, इसको आपको झेलना होगा। अगर आप सोचेंगे मैं लेफ्ट कर जाऊं, आपको बधाई हो, लेकिन आप छूटेंगे, इसका जिम्मेवार आप रहेंगे। दूसरी ओर क्या है कि कार्य थोड़ा प्रगति हो, इस प्रगति में आपको सहभागिता निभाना होगा, आपको सहयोग करना होगा। अगर आपके स्टेट से अगर कोई दिल्ली जाते हैं, आप उनको पचास रुपया सौ रुपया आप पैसे देकर उनको आप दिल्ली भेजें, ताकि वो ऑफिस में जाके मिले, लॉ ऑफिसर से मिले या अन्य से मिले। सबसे पहले कहा जाता है कि घर दही तो बन दही, आप अपने स्टेट्स को मजबूत कर लीजिए। और आप ऐसा करिए कि अगर प्रतिनिधि अगर आप तैयार करते हैं तो वो निश्चित ही कुछ ना कुछ आपके लिए कार्य करेगा और जो कार्य होगा अच्छा होगा। तो आज का जो मुख्य संदेश है इस चैनल के माध्यम से मैं जो बातें कहने जा रहा हूं कि सिर्फ तीन स्टेट्स को छोड़कर राजस्थान, गुजरात, उत्तराखंड अभी किसी भी स्टेट्स का पोर्टल पे डॉक्यूमेंट लोड नहीं हो रहा है। अभी तीन स्टेट्स के लिए ही खुला है। अगर जो ही खुलता है तो ग्रुप में कृपया जो भी पहले जानेंगे ग्रुप में जानकारी दे देंगे। दूसरा क्या है कि कार्य में कैसे प्रगति कराया जाए, कार्य को कैसे आगे बढ़ाया जाए कि जल्दी कार्य हो, ताकि जो भी नोटरी आवेदक हैं एक भी छूटने नहीं पाए, उनके लिए भी प्रयास करना है। तो यही बातें हैं। और गर्व की बात है कि हम महात्मा गांधी, सरदार वल्लभ भाई पटेल, पंडित जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, हम उनके देश के निवासी हैं और हमें जज्बा है कि हम अपने अधिकार के लिए लड़ेंगे, लास्ट तक लड़ेंगे और सफलता हासिल करेंगे। चूँकि आप सबों को जानकारी होगा, एक मैं आपको बता दूं कि ग्रुप में आता है कि महाराष्ट्र से चौदह साढ़े चौदह हज़ार के लगभग आवेदक हैं। मैं आपको बता दूं कि वर्ष 2024 में महाराष्ट्र का संख्या बढ़ा के पहले आठ हज़ार था, अब इसको बढ़ा के बीस हज़ार कर दिया गया। महाराष्ट्र में नोटरी आवेदक सेंटर द्वारा नियुक्त करने का संख्या बीस हज़ार हो गया है। इसी प्रकार से सभी राज्यों में बढ़ा दिए गए हैं। आपको पहले से जानकारी होगा, आंध्र प्रदेश में ये था सत्रह सौ, इसको बढ़ा के तीन हज़ार किया गया। असम में ये पाँच सौ पचहत्तर था, एक हज़ार कर दिया गया। बिहार में ये नौ सौ पच्चीस था, इसको दो हज़ार कर दिया गया। गुजरात में पहले ये आठ हज़ार था, इसको बढ़ा के बारह हज़ार कर दिया गया। उसके अलावा केरल में ये सत्रह सौ पचास था, इसको बढ़ा के पैंतीस सौ कर दिया गया। और मध्य प्रदेश में ये पहले सोलह सौ पचास था, इसको चार हज़ार बढ़ा के कर दिया गया। तमिलनाडु में ये सैंतालीस सौ था, इसको बढ़ा के नौ हज़ार किया गया। महाराष्ट्र में ये पहले मैं बता ही चुका हूँ, आठ हज़ार से बढ़ा के बीस हज़ार किया गया। कर्नाटका में ये पैंतीस सौ था, इसको सात हज़ार किया गया। उड़ीसा में ये पहले सात सौ पचास था, जिसको दो हज़ार कर दिया गया। उसी प्रकार से पंजाब में ये पहले दो हज़ार था, इसको पैंतीस सौ बढ़ाया गया। राजस्थान में ये पैंतालीस सौ था, इसको सात हज़ार कर दिया गया। उत्तर प्रदेश में पहले ये इक्यावन सौ पचास था, जिसको चौदह हज़ार किया गया। पश्चिम बंगाल में पहले ये ये इसका संख्या छः सौ था, जिसको दो हज़ार किया गया। उसके अलावा जम्मू कश्मीर में ये पहले तीन तीन सौ पचास था, जिसको पाँच सौ कर दिया गया। हरियाणा में दो हज़ार से बढ़ा के पैंतीस सौ किया गया। हिमाचल प्रदेश में आठ, इसका चार सौ था, जिसको आठ सौ किया गया। उसके अलावा गोवा में ये पहले एक सौ पचास था, जिसको तीन सौ पचास किया गया। उसके बाद उत्तरांचल में ये, उत्तराखंड में पहले ये तीन सौ पच्चीस था, इसको बढ़ा के चार सौ किया गया। छत्तीसगढ़ में ये पहले नौ सौ था, दो हज़ार किया गया। झारखंड में ये पहले चार सौ पचास था, जिसको एक हज़ार किया गया। तेलंगाना में ये पहले एक हज़ार था, ये दो हज़ार हो गया। इसके अलावा दिल्ली में ये पहले अठारह सौ था, जिसको चौबीस सौ किया गया। मैं आप ही से सवाल करता हूँ कि किस राज्य से जितना नोटरी का सीट है उससे ज़्यादा आवेदक है? मैं समझता हूँ किसी भी राज्य से नहीं। तो जब किसी भी राज्य से नहीं, तो मैं बार-बार एक बातें आपको बोलता हूँ कि सतर्कता हटी दुर्घटना घटी। आप या तो क्या है कि यूनिटी को आप समझिए। अगर आपको नोटरी प्रमाण पत्र चाहिए, व्यवसाय प्रमाण पत्र चाहिए, तो आप संगठित होके रहिए, और नहीं अगर आप संगठित होना चाहते हैं, इसका मतलब आपको ज़रूरत नहीं है। तो भारत के सभी राज्यों के जो नोटरी आवेदक हैं उनसे मेरा निवेदन है कि कॉरपोरेट जगत में कहा जाता है कि बॉस is always right. तो आपसे मेरा निवेदन है कि मैं आपको से निवेदन कर रहा हूं कि आप कम से कम यूनाइट हो जाइए, और ख़ास करके नोटरी की जो महिलाएं हैं वो थोड़ा आगे आइए और आप अपने पुरुषों का जो स्थिति है आप तो देख ही रहे हैं, कम से कम पुरुषों के साथ अगर महिलाओं का भी साथ अगर हो जाएगा तो मैं समझता हूं कि एक भी नोटरी आवेदक ऐसा नहीं रहेगा जो व्यवसाय प्रमाण पत्र से वंचित रहेगा। तो इसी आशा और उम्मीद के साथ मैं जो आपको बता रहा हूं वो मुख्य बात ये है कि भारत के सभी स्टेट्स के सभी क्षेत्रों के जो नोटरी आवेदक हैं उनको जो फार्मूला इख्तियार करना है, बैट एंड वॉच। आप इंतज़ार करते रहिए और देखते रहिए, देखते रहिए, इंतज़ार करते रहिए। और दूसरा है कि आपका जो कार्य अभी रुका हुआ है उसमें कैसे प्रगति हो, प्रगति के लिए कोशिश करना है। ग्रुप में आप लिखते हैं, बहुत अच्छा आप लिखते हैं, उसी को थोड़ा आप अपने भाषा में आपके स्टेट्स का जो समस्या है थोड़ा प्रधानमंत्री ऑफिस में भेज दीजिए, थोड़ा लॉ मिनिस्टर के पास भेज दीजिए, माननीय राष्ट्रपति के पास भेज दीजिए। चूँकि मैंने आपको अन्य वीडियो में भी कहा था कि बड़ी मछली छोटी मछली को खा जाती है, और आपका जब तक सृजनात्मक सोच जब तक कार्य नहीं करेगा, चूँकि आपके लिए लड़ने के लिए अब कोई अवतार नहीं लेंगे, आपको खुद क्या होगा कि अपना कार्य खुद करना होगा। तो इसी आशा और उम्मीद के साथ कहना है कि भारत के जो नोटरी आवेदक हैं, जो मैंने आपको नंबर दिया है, बहुत से ग्रुप में जुड़े हैं और भी ग्रुप में जुड़ना बाकी है। आप ग्रुप में जो भी मैसेज आ रहा है किसी तरह आप झेलें। इसमें क्या है कि ग्रुप में जुड़ने के बाद ही पता चला कि किसका क्या स्टेटस है। अगर ग्रुप नहीं बनता तो पता नहीं चलता किस स्टेट्स में जारी है, प्रमाण पत्र इशू किया जा रहा है, ग्रुप में जुड़ने के बाद पता चला है। तो आप ग्रुप में जुड़ेंगे, चूँकि इसमें भारत के सभी राज्यों से तकरीबन आवेदक हैं और मैं समझता हूं सभी विद्वान हैं, चाहे किसी भी स्टेट्स के हों। मैं बहुत उनके कार्य से मैं बहुत खुश हूं। यही मैं कोशिश करता हूं कि ग्रुप में बिना मतलब का आप मैसेज मत करें, जो ज़रूरी है और जिससे नोटरी का कार्य प्रगति पकड़ सके, प्रगति में आ सके, सबों को चालीस हज़ार लगभग है, सबको नोटरी का लाइसेंस मिल सके, उसके लिए प्रयास करना है। चूँकि एक कहावत है कि पहले मुर्गी हुई या अंडा हुआ, इस सवाल में नहीं जाना है। सबों का हित कैसे हो इसके लिए कोशिश करना है। और अफसोस की बात यह है कि जो विद्वान अधिवक्ता हैं, जिन्होंने देश, अधिवक्ताओं ने देश आज़ाद कराया था, आज उनसे मैं कहता हूं कि एक स्टेट लेवल पर संगठन नहीं बन पा रहा है। ये सोचने की बात है, समझने की बात है। एक झाड़ू जो लगाता है उसका भारत में संगठन है, लेकिन ये विद्वान नोटरी अधिवक्ताओं का कोई संगठन नहीं है। तो आप जो भी है, आप सबसे पहले जुड़े। ग्रुप में निवेदन है कि आप जिस भी स्टेट्स के हैं, आप ग्रुप में मैसेज भेजकर आप क्लासिफिकेशन कर लें जो कौन किसके हैं, फिर आप एक ग्रुप बना ग्रुप बना लें। नहीं तो आप डायरी में नंबर नोट करके एक दूसरे से कांटेक्ट करके आप जो भी हैं फार्मूला आप इस्तेमाल करें, बैट एंड बाज करें और कार्य को प्रगति पर लाने के लिए कुछ सफिशिएंट एक्शन लें। तो इसी आशा उम्मीद के साथ मैं भारत के सभी जो आवेदक जो NOTARY ADVOCATES एसोसिएशन से जुड़े, मैं उनको धन्यवाद देता हूं। और मुझे जो सबसे अच्छा व्यवहार लगा अभी दो स्टेट्स, खास करके महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश, और ऐसे तो सभी स्टेट्स के जो भी हैं नोटरी आवेदक बहुत डिसिप्लिन में है, मैं उनसे खुश हूँ। लेकिन पुरुषों के साथ थोड़ा महिलाओं का सहयोग इसमें ज़रूरी है। और आपका मैं समझता हूँ अगर आप एक रहेंगे तो आपको कोई हिला नहीं पाएगा। और जब अंग्रेज जिसका, जिसके बारे में कहा जाता है कि उसके राज में कभी सूरज नहीं डूबता था, जब वकीलों ने उनके जैसे, अंग्रेज़ों के जैसे जो कहिए सक्षम जो थे हर चीज़ में, उनको जब सात समुंदर पार जब भेजने का कार्य किए, तो ये नोटरी कौन सी बड़ी बात है। जब हम भारत के नोटरी आवेदक आपस में मिल जाएंगे और कंधे से कंधा मिलाकर चलेंगे, एक दूसरे को सहयोग करना हम सीख लेंगे, तो हम समझते हैं, मैं समझता हूँ कि निश्चित ही आपका काम होगा। तो यही आशा और उम्मीद के साथ मेरा आपसे निवेदन है कि मैंने जो ग्रुप बनाया है, आप जो भी हैं सभी अपने स्टेट्स का भी ग्रुप बना लीजिए और जियो और जीने दो इसी फॉर्मूला पर चलिए। ये चैनल आपको देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।